तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, लिन फैंग के खिलाफ जो बैटल था, Dragon prince जीत चुके थे। लोगों को भी यहाँ पर अब काफ़ी ज़्यादा हैरानी थी। अब आगे फिलहाल अब लोगों को यही लगता था कि पांचवें साल जाओ युवान ये अपने स्ट्रेंथ को बचा करके रखा हुआ था और फिलहाल सू यू में बार बार एक टकी करके इसे देखे जा रही थी। इवन Dragon prince भी इसके मजे लेने लगते हैं कि कहीं तो मेरे प्यार में तो नहीं पड़ गई। यूए का भी चेहरा इस दौरान पूरा लाल हो जाता है और फिलहाल जाओ युवान ये सुवे से कहता है कि इस बार की तो नंबर वन तुम हो, क्योंकि इससे कोई भी नंबर वन में इंटरेस्ट था ही नहीं। और फिलहाल ये कि यू की तरफ देखता है और एक स्माइल देता है। अब इस सीन को देखकर कि यू को काफ़ी गुस्सा आता है और इसके आसपास जो चीज़ें थी ये गुस्से में उन्हें एकदम क्रश कर देता है। और क्योंकि गाइस सर्दी है इसलिए कल रात में वीडियो नहीं आ पाया था। और यहाँ पर उस लड़की ल्यूक्जी को भी दिखाया जाता है जिससे भी काफ़ी गुस्सा आ रहा था कि इसे क्या लगता है कि लिनफेंग को हराकर ये हम पे हंस सकता है। और ल्यूक्जी कहती है ये तो बस न्यू कमर एग्जाम है, मेन एग्जाम तो छः महीने बाद है। और कि यू कहता भी है वेट करो, जब फाइनल एग्जाम होगा ना मैं इसे बताता हूँ। ल्यूक्जी इसकी बात मान भी जाती है क्योंकि फिलहाल की यू ने अपने छह मेरिडियंस खोल रखे हैं। इधर एग्जामिनेशन अभी भी चल रहा था और बाकी जो बैटल्स थे वो अब नॉर्मल ही थे क्योंकि मेन मेन बैटल खत्म हो चुके थे। और प्रिंसिपल चू टियानियांग ये तो अब काफ़ी खुश थे। फिलहाल एग्जाम खत्म हो चुका था और टियानियांग ये बोलते हैं कि एग्जाम खत्म हो गया है, अब क्लास की बारी है। और ये कहते हैं कि टॉप टेन में जो भी आया है वो एक क्लास में एंटर कर सकता है। और तभी इनके बगल में वाइस प्रिंसिपल जू होंग भी आते हैं और इनके भी चेहरे पर एक स्माइल था और ये कहते हैं अगर कोई चाहे तो बी क्लास में भी एंटर कर सकता है। अब लोगों को यही लगता है क्योंकि दो साल से जो ए क्लास वाली टीम है वो काफ़ी पीछे है, तो बहुत सारे बच्चे ये बोलने लगते हैं कि हम बी क्लास में एंटर करेंगे और दस में से सात लोग बी क्लास के लिए मान जाते हैं। और ये देख करके कि यू काफ़ी खुश था क्योंकि इसने शायद उन लोगों से कुछ प्रॉमिस किया था। जू होंग को लग रहा था कि लगता है सभी एंटर कर जाएंगे। तभी जाओ युवान बोलते हैं कि मैं ए क्लास में एंटर कर रहा हूँ। सू यूए भी सेम बात बोलती है और जो आखिरी बंदा था वो भी बोलता है कि मैं भी एक क्लास में जाऊंगा। अब ये सीन देखकर क्योंकि ये दोनों ज़्यादा ही टैलेंटेड थे तो जू होंग को काफ़ी गुस्सा आता है और बाकी जो लोग थे उन्हें भी डिवाइड कर दिया जाता है और फिलहाल चू टियानियांग के साथ ये सभी जाने लगते हैं। हालांकि इस दौरान जब जाओ युवान जा रहे थे तो उन्हें के यू की ऑरा फील होती, इन्हें मालूम था कहानी की शुरुआत ये तो अभी शुरू हुई है। और जाओ युवान सोचते हैं कि अगर मैं ये की फैमिली से डील नहीं कर पाऊंगा तो वो फैमिली को कैसे हराऊंगा। इधर सीन शिफ्ट होता है, जाओ किंग वगैरह को दिखाया जाता है जो कि फिलहाल काफ़ी खुश थे और ये बताते हैं कि प्रिंसिपल आए थे तुम्हारी काफ़ी तारीफ कर रहे थे। जाओ युवान यहाँ पर खाना खा रहे थे और इनकी मोम ये भी इनकी काफ़ी तारीफ कर रही थी। और जाओ किंग भी कहते हैं कि हाँ मेन एग्जाम तो वो रैंकिंग एग्जाम है, उसमें तुम्हें अच्छा करना पड़ेगा। पर इनकी मोम किन यू भी कहती है कि वो की फैमिली का बंदा, उसने तो छह मेरिडियंस खोल ही लिए हैं और फ्यूचर में वो और भी स्ट्रांग होने वाला है।
जाओ युवान भी कहते हैं आप टेंशन मत लो, मैं उसे हरा के रहूंगा। और फिलहाल जाओ युवान ये देखते हैं कि इनकी मॉम और फादर थोड़े सीरियस हो गए तो ये टॉपिक बदल देते हैं और कहते हैं ये सक्सेस बस बिग सिस Yaoyao के कारण हुआ है। Yaoyao भी यहाँ पर बैठी थी, अब ये सुन करके ये भी युवान की तरफ देखती है। अब जाओ किंग भी Yaoyao की तारीफ करते हैं और इससे एक वाइन देते हैं बदले में। अब ये देख करके किन्यू को गुस्सा आता है कि वो छोटी बच्ची है, पर जब तक ये कुछ बोल पाती Yaoyao तुरंत ही उसे पी जाती है, एकदम नीट पैक। जाओ किंग भी हैरान थे। इधर शीन शिफ्ट होता है और की यू को दिखाया जाता है जो कि फिलहाल की फैमिली में बैठा हुआ था और ये फिलहाल अपने फादर से बात कर रहा था। जो भी मैटर हुआ था ये पूरा बताता है और इसके फादर का नाम की युवान था, जिन्हें लोग प्यार से किंग की भी कहते थे। अब की यू कहता है कि, कि फादर क्या हमें ये न्यूज़ वो एम्पायर को भेज देना चाहिए, पर इसके फादर फिलहाल मना करते हैं कि वो एम्पायर दो बैटल्स में बिजी है और वैसे भी इस बच्चे की बॉडी के अंदर ड्रैगन पॉइजन भी है, तो टेंशन की कोई ज़रूरत नहीं। और की युवान भी अपने बेटे को समझाते हैं कि अगर तुम बी क्लास में फर्स्ट रैंक ला दिए तो इस साल के आखिरी में जाओ एम्पायर, तो पहले तो हमारा जाओ इंस्टीट्यूट बनेगा, बाद में जाओ एम्पायर भी। इधर अगले दिन की सुबह होती है और जाओ युवान फिर से अपनी प्रैक्टिस में लग जाते हैं। प्रैक्टिस के बाद ये इंस्टीट्यूट में जाते हैं जहाँ पर इन्हें सू यू वे और बाकी भी जो नए स्टूडेंट्स थे एक क्लास वाले, ये सभी मिलते हैं। और सामने में इन्हें एक लड़का और एक लड़की इन सभी के स्वागत के लिए थे। इस लड़की का नाम यांग जाई था और ये इन तीनों का स्वागत करती, और दूसरे का नाम सॉन्ग की यू शुई। अभी लोग जाओ युवान क्योंकि वो प्रिंस हैं तो इनसे काफ़ी अच्छे से बात करते हैं। जाओ युवान भी कहते हैं कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप मुझे बस जाओ युवान बुला सकते हैं। तो ये जो यांग जाई है वो लड़का है। अब जाओ युवान को पता चलता है कि जो ए क्लास वाली रैंकिंग है फिलहाल इसमें यांग जाई टॉप पर है और इन्होंने पांच मेरिडियंस को खोल रखा है। और जो लड़की है सॉन्ग की यू शुई, इसने भी पांच मेरिडियंस खोल लिए हैं, हालांकि थोड़ी सी वीक है यांग जाई से। अब ये लोग बात ही कर रहे थे तभी इनके टीचर भी यहाँ पर आ जाते हैं और टियानयांग कहते हैं कि आज से तुम सभी का जो ट्रेनिंग है वो डबल हो चुका है। बच्चे भी समझ रहे थे कि जो एंड में एग्जाम है ये सब उसके लिए इनके प्रिंसिपल कर रहे हैं और ये कहते हैं कि सभी लोग तैयार हो जाओ, जो जेड स्पिरिट वाटरफॉल है मैं उसे आज खोल रहा हूँ। जेड वाटरफॉल का नाम जाओ युवान ने सुना तो था, पर आज पहली बार मौका था जब इसे वो देखने वाले थे। फिलहाल चू टियानयांग इन सभी को लेकर जंगल के बीच में पहुंचते हैं जहां पर एक काफी बड़ा सा वाटरफॉल देखने को मिलता है। अब वो जो लड़की थी कियूशुई, ये इन सभी को बताती है कि जो वाटरफॉल है ये हमारा सबसे बड़ा ट्रेजर कहा जा सकता है और इसके ऊपर में इसके फ्लो के कारण एक क्वार्ट्ज एनर्जी इकट्ठा होती है, तो इसे चैनल ओपनिंग में काफ़ी अच्छे से यूज़ किया जा सकता है और ये एनर्जी काफ़ी जेंटल भी होती है और इसमें लिमिट वगैरह को कोई परेशानी नहीं थी। जैसे कि जाओ युवान भी हो तो एक लिमिट के बाद इसे अपना चैनल ओपनिंग एक दिन के लिए रोकना पड़ता था, पर यहाँ पर कुछ वैसा नहीं था।
और क्योंकि ये जो वाटरफॉल है ये नेचर से जेनेसिस की को एब्जॉर्ब करता है, तो इसके लिए ये दो दिन में एक बार खुलता है। यांगजाई बताते हैं ये टोटल सोलह घंटे के लिए खुलता है। ए क्लास के लिए छः घंटे, बी क्लास के लिए चार घंटे और बाकी जो लोअर क्लासेस हैं उनके लिए दो घंटे। पर जाओ युवान को खुशी नहीं होती है कि बस छः घंटे। यांगजाई कहता है कि छः घंटे ये काफ़ी है, छः घंटे टिक पाना बहुत मुश्किल है। इधर टियान यांग ये इनको समझाते कि बकवास बंद करो और एंटर करने का समय हो चुका था। और टियान यांग यहाँ पर सभी को एक एक जेनेसिस गैदरिंग रून देते हैं ताकि जो जेनेसिस की है उसे लोग इजीली एब्जॉर्ब कर सके। अब यूवी जब बाहर निकलती है जेनेसिस रून्स को देखकर लेकर, तो प्रिंस युवान इसके बैग की तरफ देख रहे थे। यूवी फिर से शर्मा जाती है कि किधर देख रहे हो। युवान भी कहता है यार गलती से नजर पड़ जाती है, मैं भी लड़का ही हूँ। इधर यूवे गुस्से में अपने पैर से युवान के पैर को कुचलने लगती है। और लड़कों के एंटर करने का अलग जगह था, लड़कियों का अलग, क्योंकि कपड़े उतार के जाने पड़ते हैं। टियानियांग इधर आगे जाके तैयार थे, अगरबत्ती भी जला देते हैं कि तुम्हारे पास बस छह घंटे हैं, उम्मीद है तुम लोग इसे वेस्ट नहीं करोगे। और फिलहाल ये इन तीनों को रोक लेते हैं, यानी जो सीनियर्स थे उन्हें जाने देते हैं कि देखो ये लोग कैसे जाते हैं। हालांकि इधर यांगजाई वगैरह को दिखाया जाता है, जैसे ही वाटरफॉल में कूदते हैं इनकी बॉडी पर एक भयंकर लेवल का प्रेशर था और जो इन्होंने जेनेसिस रून्स लगाया था वो ईजिली अब उस पर्पल एनर्जी को एब्जॉर्ब करने लगती है। यांगजाई वगैरह ये ज़्यादा लंबा नहीं टिक पाते और 20 मिनट में इन्हें बाहर आना पड़ता है और इनकी बॉडी पर कई सारी इंजरीज को भी देखा जा सकता है। अब जाओ युवान को समझ में आ चुका था, मतलब ये जो वाटरफॉल्स है इनके वाटर वेव एक तरह से इंसान को पीट रहे हैं। अब टियानियांग आदेश देते हैं और इस बार इन तीनों की बारी थी और यांगजाई भी मजे लेता है कि जाओ युवान गुड लक, मतलब ये हंसी मजाक वाला था। जाओ युवान जब ये भी अंदर जाते हैं तो काफ़ी पेन फील करते हैं। हालांकि जो वाटर वेव बाकियों को बाहर फेंक चुकी थी, फिलहाल ये उसे बर्दाश्त करने लगते हैं और ये जो जेंटल एनर्जी थी अब इनके पेन को भी कम करने लगती है और काफ़ी तेजी से फिलहाल जाओ युवान इस क्वार्ट्ज एनर्जी को एब्जॉर्ब करना शुरू कर देते हैं। वहीं दूसरे साइड से एक चिल्लाने की आवाज़ आती है और ये आवाज़ थी सू यू वे की। ये भी फिलहाल अब लगभग कोलैप्स ही करने वाली थी। फिलहाल जाओ युवान ये खुद पर फोकस करते हैं और क्योंकि ये स्पिरिचुअल कल्टीवेशन भी करते थे, जिन्हें कि फिलहाल हम स्पिरिट कल्टीवेशन भी कह सकते हैं, और उसके ये इल्यूजनरी स्टेट में थे, तो क्वार्ट्ज एनर्जी का जो मेन सोर्स था इसे अब ये फील कर सकते थे। और जाओ युवान फिलहाल अपने स्पिरिट को एक्टिवेट करते हैं जो कि एकदम जाओ युवान के जैसा ही था और एक सक्शन फोर्स से ये जो बस पर्पल एनर्जी थी उसी पर फोकस करते हैं और फिलहाल इनके बॉडी के आसपास एक पर्पल ऑरा ये इकट्ठा होना शुरू हो जाती है। ये फिलहाल काफ़ी खुश हो रहे थे, पर वाटरफॉल फॉल का जो प्रेशर था अब गंदे तरीके से इन्हें भी स्लैम करता है, पर फिलहाल इन्हें इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था। और इनके हिसाब से अगर ऐसा ही चलता रहा तो कुछ दिन में ही ये थर्ड Meridian को अनब्लॉक कर सकते हैं। और ये फ़ायदा इसलिए हो रहा था क्योंकि जो स्पिरिट टेम्परिंग मेथड ये यूज़ कर रहे थे, नॉर्मल लोग उसे यूज़ भी नहीं कर सकते। अब इधर यूवे को दिखाया जाता है, हालांकि ये कपड़े पहन के थी पर पानी के कारण अब इसके फिगर को साफ देखा जा सकता था। और जाओ युवान अब इनकी नज़र फिर से इस पर पड़ती है, पर पानी के वो छपछपी के कारण ये इसे अच्छे से देख नहीं पाते और ध्यान देते हैं तो यूवे इन्हें घूर रही थी। यूवे जानती थी अगर कोई और होता तो इसे कब का पीट चुकी होती और गुस्से में गाली देती है, हुलीगन। फिलहाल सू यूवे और प्रिंस जाओ के टैलेंट को देखकर चूटी आर्यांग भी काफी खुश थे कि 10 मिनट तुम लोगों ने रजिस्ट कर लिया, वो भी पहली बार में, काफी बड़ी बात है। अब ए टीम के लोग काफी खुश हो रहे थे, तभी पीछे से एक आवाज आती है, लगता है जेड स्पिरिट वाटरफॉल का लेवल काफी गिर चुका है, तो अभी तो नए नए लोग 10 मिनट टिक जा रहे हैं। और ये आवाज थी कि यू की, और इसके बगल में वो ल्यूक जी भी खड़ी थी। अब जाओ युवान इसकी तरफ देखता है और कहता है कि फर्स्ट टाइम आप कितने देर टिके थी। ल्यूक जी ये सुन करके इसका चेहरा लाल हो जाता है और ये कुछ बोलती नहीं है। तभी बीच में कि यू स्माइल करके बोलता है और कि यू कहता है कि अब ल्यूक जी की छोड़ो, वैसे मैं पहली बार में 30 मिनट तक था। टियान यांग इधर फिलहाल कि यू वगैरह को डांटते हैं कि अभी बी क्लास का टाइम नहीं हुआ है। और फिलहाल टियान यांग अपने डिसाइपल्स को बोलते हैं कि ट्रेनिंग में लग जाओ फिर से। अब जाओ युवान फिलहाल कि यू की तरफ देखते हैं और कहते हैं कि आधा घंटा लंबा माना जाता है, और उसके बाद ये पलट करके वाटरफॉल की तरफ फिर से बढ़ जाते हैं। ल्यूक्जी भी हंसती है, ये बोलता काफी है, और कियू के भी चेहरे पर एक स्माइल था। जाओ युवान यहाँ पर इस बार लेक में आने के बाद वो कल्टीवेशन वाली मुद्रा में बैठ जाते हैं और फिर से अपने सोल को एक्टिवेट करके ये ऑरा को एब्जॉर्ब करना शुरू कर देते हैं। इधर बाकी बच्चे जो कि फिर से गए थे ये वापस आ चुके थे और इन्हें देखकर कि यू ल्यूक्जी वगैरह स्माइल कर रहे थे कि हमारे बी क्लास के स्टूडेंट्स इनसे कहीं बेहतर हैं। और इस बार सू यू वे ये 20 मिनट के बाद वापस आती है। टियान यांग इसे देखकर थोड़ा खुश होते हैं। सभी बाहर आ चुके थे पर युवान प्रिंस ये अभी भी बाहर नहीं आए थे। और वो जो लड़की थी सॉन्ग कियोशी वो कहती है कि जाओ युवान ये 30 मिनट के काफी करीब है। यांग जाई वगैरह को तो भरोसा ही नहीं हो रहा था। वही सू यूवे ये थोड़ा सा चिंतित थी और कियू भी कहता है इंटरेस्टिंग, हालांकि अंदर से इसे गुस्सा आ रहा था पर खुद को अभी भी ये लोगों के सामने ऊंचा दिखाना चाहता था। इधर समय बीतते जाता है, 30 मिनट हो चुके थे, 40 मिनट, एक घंटे, ये समय बीतते थे कियू को भी थोड़ा अलग ही फील होता है। और बी क्लास के स्टूडेंट भी अब एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं क्योंकि कियू जो है वो 6 चैनल प्रैक्टिशनर है, वही जाओ युवान वो 2 चैनल प्रैक्टिशनर। ऐसा कैसे हो सकता है? लियुक्जी कहती है शायद उसे कुछ हो गया होगा। और जब ये बात कर रहे थे जाओ युवान की बॉडी अचानक से इन्हें देखने को मिलती है। लियुक्जी देखकर कहती है लगता है इसकी इंजरीज इस बार काफी ज्यादा है। पर लोग हैरान तब होते हैं जब जाओ युवान की बॉडी से एक अलग ही रोरिंग पावर और ऑरा बढ़ते हुए फील होती है और सभी एक साथ चिल्लाते हैं। और टियान यांग ये तो एकदम शाहरुख खान की आवाज में एकदम हकहकी करने लगते हैं।
जाओ युवान, इसने अपना थर्ड Meridian अनब्लॉक कर लिया है। ल्यूक्सी को भी विश्वास नहीं हो रहा था कि थर्ड चैनल इतना आसानी से कोई कैसे खोल सकता है। जाओ युवान खुद भी हैरान थे क्योंकि इनके हिसाब से भी वाटरफॉल में आने के बाद कम से कम चार पाँच दिन तो लगना चाहिए था। पर ये क्वार्ट्ज एनर्जी ये काफ़ी सही चीज़ है और युवान के हिसाब से ये क्वार्ट्ज एनर्जी शायद दोबारा इतने अच्छे से काम ना करे। अब एक क्लास के जो भी स्टूडेंट्स थे ये काफ़ी खुश हो, हो चुके थे और तालियां बजाना शुरू कर देते हैं। वहीं बी क्लास के स्टूडेंट्स इनका चेहरा देखने के लायक था। और फिलहाल Dragon prince की यू से कहते हैं कि अगली बार से यहाँ पे ड्रामा क्रिएट मत करना, हमारे पास इतना समय नहीं होता है। हालांकि की यू को गुस्सा तो आता है पर फिलहाल ये खुद को कैसे भी सप्रेस करता है। टियान यांग भी काफी खुश थे क्योंकि ए क्लास के जो स्टूडेंट्स थे अब इनका मोरल बढ़ रहा था। और फिर से ए क्लास के स्टूडेंट अंदर वाटरफॉल के जाते हैं क्योंकि टोटल छह घंटे का समय था और अभी तीन घंटे ही निकले थे। और जाओ युवान अब हर बार एक एक घंटे का ट्रेनिंग स्टेट मेंटेन कर सकता था। फिलहाल यहाँ पर की को दिखाया जाता है और न्यूजी इसे कह रही थी कि हर बार अपने मन की कर रहा है, हम इसे ऐसा करने नहीं दे सकते। पर यहाँ पर की यू ये कुछ और प्लान बनाने लगा था कि लगता है जेड वाटरफॉल इसके लिए एक अच्छी चीज़ है और मैं ऐसा होने नहीं दे सकता। वैसे भी ए क्लास वाले हमसे कमज़ोर हैं और ये छः घंटा वाटरफॉल को मैनेज करें और हम बस चार घंटा, आज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना ही पड़ेगा। इधर समय बीतते जाता है और पलक झपकते पंद्रह दिन और निकल चुके थे और समय बीतने के साथ जाओ युवान अब क्वार्ट्ज एनर्जी के भी अभ्यस्त हो चुके थे तो इन्हें ज़्यादा फायदा नहीं मिलता था। तो इन्हें फिलहाल कोई दूसरा तरीका सोचना था जिससे कि ये स्ट्रांग हो सके। और ये सोचते हैं कि जब भी ये वाटरफॉल में एंटर करते हैं इनकी बॉडी पर एक जेनेसिस रून बनाना पड़ता है और क्योंकि Yaoyao इसमें काफ़ी टैलेंटेड है तो शायद ये मुझे मतलब जो एब्जॉर्प्शन रेट है एक अच्छा जेनेसिस रून्स बनाकर उसे बढ़ाया जा सकता है। और जाओ युवान फिलहाल Yaoyao की तरफ बढ़ते हैं। Yaoyao फिलहाल एक स्क्रॉल पर जेनेसिस रून्स ही बना रही थी। जेनेसिस रून्स कहना भी गलत होगा, एक पेंटिंग के टाइप था जहां पर पहाड़ वगैरह थे और एक ड्रैगन को देखा जा सकता था। बेसिकली इस पिक्चर के अंदर में एक जेनेसिस रून छिपा हुआ था और इसमें से जाओ युवान एक आईसी फीलिंग फील कर सकता था और शायद इसका लेवल ग्रेड थ्री का होगा। युवान भी हैरान था कि यार ये लड़की एक पेंटिंग के अंदर भी जेनेसिस रून्स को बना सकती है, यानी इसका लेवल क्या है। ये फिलहाल इस पेंटिंग में खो ही रहा था, तभी Yaoyao इसे कहती है अगर ज्यादा डीप में गए तो ये तुम्हें हर्ट कर सकता है, यानी तुम्हारा स्पिरिट को। जाओ युवान फिलहाल इसकी तारीफ करता है और इससे पूछता है कि आप अभी फिलहाल किस लेवल तक का जेनेसिस रून्स बना सकती है। Yaoyao कहती है फिलहाल तो मैं ग्रेड थ्री का ही बना पाती हूँ, हाँ लेकिन अगर मैं प्रिपरेशन अच्छे से करूँ तो ग्रेड फोर का भी शायद बना लूँ। अब ग्रेड थ्री का जेनेसिस रून्स मतलब कोई अगर हेवन स्टेज का प्रैक्टिशनर हो तो उससे भी बराबर का फाइट किया जा सकता है। युवान फिलहाल सोचते हैं कि मैं इन्हें प्रोटेक्ट करूंगा या ये मुझे प्रोटेक्ट करेंगी।
Yaoyao मानो समझ चुकी थी और ये इससे कहती है कि ग्रैंडपा हैं, उनका ये मतलब नहीं था जो तुम सोचते हो। बेसिकली वो ये चाहते थे कि तुम फ्यूचर में मुझे प्रोटेक्ट करो, यानी कि तुम्हें स्ट्रांग बनना पड़ेगा। जाओ युवान भी इस दौरान मास्टर है, जिन्हें कि कांग युवान भी कहा जाता है, उनके बारे में इनसे पूछते हैं, क्योंकि इन्हें मालूम था अगर उनसे जो फाइट कर रहा है तो शायद वो उनसे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगा या एटलीस्ट उनके बराबर होगा। तभी तो इस लड़की को लेकर वो इधर उधर भागते थे। अब Yaoyao कहती है कि ग्रैंडपा ही ने मुझे आज तक कुछ बताया ही नहीं, और ये काफ़ी निराश थी। पर युवान प्रिंस टॉपिक को बदल देते हैं और कहते हैं कि क्या आपको जेनेसिस गैदरिंग रून के बारे में कुछ पता है? Yaoyao कहती है हाँ बहुत ईजी है, क्योंकि जाओ युवान ये सोच रहे थे अगर इन्हें ग्रेड थ्री का गैदरिंग जेनेसिस रून्स मिल जाएगा, गैदरिंग मतलब जो ऑरा को गैदर कर सकता है, तो इनका काफी तेजी से एब्जॉर्प्शन रेट बढ़ सकता था। पर Yaoyao ये फिलहाल कहती है ऐसा नहीं हो सकता, बदले में कुछ चाहिए होगा। युवान प्रिंस फिर से इसे एक बॉटल देते हैं। ये काफी खुश थी और कहती है फिलहाल अपने कपड़े उतारो। जाओ युवान अपनी शर्ट उतार देते और Yaoyao तुरंत ही अपने ब्रश के थ्रू इनके बॉडी पर वो जेनेसिस रून्स बनाना शुरू कर देती है। और जब ये बना रही थी तो जाओ युवान मानो एक आइसी सेंसेशन फील करते हैं और साथ में फायर भी, यानी कि फायर एंड आइस, जिसके वजह से इन्हें काफी पेन हो रहा था और थोड़ी देर में ये पूरा भी हो जाता है। और जाओ युवान फील करते हैं कि जो नेचर में भी जेनेसिस की है ये इसे इजिली अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते थे। और जाओ युवान सोचते हैं कि अगर सू यूवे के पास भी ये चीज होता तो मे बी वो अपने फिफ्थ Meridians को अनब्लॉक कर पाती। और जाओ युवान फिर से बोलते हैं कि बिग सिस Yaoyao, क्या आप मुझे एक फेवर दे सकती हो? क्या आप मेरे फ्रेंड पर भी सेम रून बना सकती हो? Yaoyao तुरंत ही कहती है ऐसा सोचना भी मत, क्योंकि ये जो लड़की थी ये साफ सुथरा काफी रहना पसंद करती थी और क्योंकि जाओ युवान के साथ रहती थी इसलिए इसने इसके लिए ड्रॉ भी कर दिया था। अब जाओ युवान कहते हैं कि वो एक लड़की है। ये सुन करके Yaoyao भी थोड़ा रिलैक्स फील करती है। और प्रिंस युवान कहते हैं वैसे भी आपको यहाँ बोरिंग लगता होगा तो आप मेरे साथ एकेडमी में चल सकती हो। Yaoyao भी सोचती है हाँ यहाँ पे एक महीने से ज़्यादा हो चुका है और ये बोर भी फील कर रही थी तो ये मान जाती है और कहती है ठीक है, लेकिन मैं बस उसी लड़की का हेल्प करूंगी, बाकी किसी का नहीं। इधर सीन शिफ्ट होता है और जाओ इंस्टीट्यूट को दिखाया जाता है। अब प्रिंस युवान के साथ Yaoyao आ रही थी और बहुत सारे लोग इसी की तरफ देख रहे थे क्योंकि सुंदरता के मामले में Yaoyao युवे से बिल्कुल भी कम नहीं थी। और फिलहाल इसने बस अपने हरे रंग के सिंपल कपड़े पहने थे और हाथों में इसके अभी भी वो टुनटुन पड़ा हुआ था। और लोग सोच रहे थे यार इस टुनटुन का नसीब कितना अच्छा है, काश हम इस टुनटुन की जगह इसकी गोद में होते। हालांकि Yaoyao के पास जो चार्म था वो शायद सू यूवे से भी कहीं ज्यादा था। ये काफी मिस्टीरियस दिखती थी और कोई इसे फॉलो भी नहीं करता। फिलहाल ये दोनों एक क्लास में पहुंच जाते हैं। लोग बस यही डिस्कस कर रहे थे इतनी सुंदर लड़की, इसे तो हमने कभी देखा नहीं। कुछ लोग कहते हैं कि यार ये तो ज्यादा ही सुंदर है, सू यूवे से भी ज्यादा, और कुछ लोग कहते हैं नहीं सू यूवे वो ज्यादा सुंदर है।
क्योंकि ये जो लड़की है ये काफ़ी कोल्ड लग रही है और इसके करीब जाना भी मानो मुश्किल हो। और इधर दूर से की यू और लियुक्जी भी इस सीन को देख रहे थे। लियुक्जी अब जब भी ये कोई और सुंदर लड़की देखती थी तो इसे और भी गुस्सा आता था। पहले सू यू वे, अब ये लड़की, इवन की यू भी, ये भी काफी हैरान था Yaoyao को देखकर। की यू भी सोचता है कि मैंने इस लड़की के बारे में आज तक कभी सुना नहीं और आजकल हमारा प्रिंस फूलों के साथ काफी खेल रहा है, इसके पास इतना समय कैसे है। अब इधर क्लास ए के सीन को दिखाया जाता है जहां पर फिलहाल सू यू वे सॉन्ग की उशी से बात कर रही थी। तभी ये प्रिंस जाओ और एक लड़की को देखती है और इसे देखकर इसे भी थोड़ी बेचैनी होती है कि प्रिंस जाओ का रिलेशन इस लड़की के साथ कैसा है। और की उसी कहती लगता हमारे प्रिंस लड़कियों को काफी पसंद करते हैं, पर यूवे इन्हें मना करती है कि आप ऐसा मत बोलिए। की उसी कहती है फिलहाल कि तुम होपलेस हो और शायद तुम्हें लाइफ लाइम लाइफ टाइम मतलब ऐसे ही तुम यूज होते रहोगी। यूवे बताती है कि बस हम फ्रेंड्स हैं। इधर जाओ युवान आ चुके थे और ये कहते हैं कि आप लोग बातें क्या कर रही हो। यूवे स्माइल करती है और पूछती है कि ये कौन है। अब युवान बताते हैं कि ये मेरी सीनियर सिस्टर डिसाइपल है, मतलब क्योंकि कांग युवान की ये बड़ी डिसाइपल थी तो सीनियरिटी के मामले में प्रिंस जाओ इनसे नीचे आते थे। जाओ युवान फिलहाल सु युवे से कहते हैं कि मुझे फॉलो करो और फिलहाल ये एक एम्प्टी रूम में जाते हैं। युवे को कुछ समझ में नहीं आ रहा था पर फिलहाल ये इनके साथ चली आती है और कमरा बंद करने के बाद युवान यहाँ पर अपने ऊपर का शर्ट उतारने लगते हैं। युवे फिर से शर्मा जाती है कि आप ये क्या कर रहे हो और थोड़ी नर्वस भी हो जाती है। जाओ युवान फिलहाल इसे वो जो ice and fire genesis rune था उसे दिखाते हैं और बताते हैं कि ये मेरी सीनियर डिसाइपल सिस्टर डिसाइपल ने बनाया है और जो हम वहां पर जेनेसिस गैदरिंग रून यूज करते हैं ये उससे कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्गर है, इससे तुम्हारा ब्रेक थ्रू के चांसेस काफी नजदीक हो जाएंगे। और यूए को यहाँ पर काफी अच्छा लगता है और वही Yaoyao ये भी यूए को देखकर काफी खुश होती है और पूछती है तो आपका नाम सु यूवे है। यूए भी हमें सर हिलाती है और ये भी पूछती है कि आपका नाम। अब ये भी बताती है कि Yaoyao ये भी सेम बात कहती है, क्या मैं आपको बिग सिस कह सकती हूँ। Yaoyao हमें सर हिला देती है, वैसे उम्र सबका सेम था। और Yaoyao तुरंत ही बोलती है कि अपने कपड़े उतारो। यूवे का चेहरा फिर से लाल हो जाता है। इधर प्रिंस युवान ये कमरे से बाहर जा चुके थे और फिलहाल Yaoyao इनके भी चेहरे बॉडी पर वो जेनेसिस रून्स बनाना शुरू कर देती है और Yaoyao इस लड़की की सुंदरता से खुद ही प्रभावित होती है कि यार लड़के इस पर तो यह भी फिदा हो जाए। हालांकि इस दौरान जब Yaoyao इस फायर जेनेसिस रून्स को बनाती है तो इन्हें भी थोड़ा सरप्राइज होता है क्योंकि शायद इसका जो इफेक्ट था यूवे पर वो Dragon Prince Yuan से भी ज्यादा था। और इस लड़की के बॉडी के अंदर ये यिन और यांग पावर फील करती है। यिन और यांग पावर यानी कि फायर एंड आइस पावर ही होता है। हालांकि वो अभी काफी वीक है पर ये मन में ही सोचती है, इसे बताती नहीं है। और इसे यिन यांग जेनेसिस रूट कहा जाता है जो कि सैक्रेड ड्रैगन के रूट के समान ही है जो कि जाओ युवान के पास है।
मतलब नॉर्मल लोगों से ये लड़की भी काफी अलग थी। यूए को भी लगता है, ये पूछती कि बिग सिस क्या बात है, पर Yaoyao फिलहाल बताती नहीं है। बस इतना कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर जो ये फायर एंड आइस रून बना है ये युवान से भी ज्यादा इफेक्टिव है। इधर ये लोग बाहर निकलते ही हैं तभी सीनियर ब्रदर यांगजाई आते हैं और सबको बताते हैं कि हेडमास्टर चू जल्दी से बुला रहे हैं क्योंकि जेड वाटरफॉल में शायद कुछ हो गया है। और यांगजाई इसके पसीने छूट रहे थे और ये कह रहा था कि ये सब की यू ने शायद किया है। और ये बताता है कि फिलहाल उन लोग की मांग अलग है क्योंकि उनका पावर लेवल ज़्यादा है, तो वो चाहते हैं कि बी क्लास का टाइम बढ़ा दिया जाए और हमारे ए क्लास का टाइम ये कम कर दिया जाए। जाओ युवान समझ रहे थे कि ये के यू ये ऐसा क्यों कर रहा है। तो स्टोरी यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।